EngineeringMechanics में हम डिफरेंट कंपोजिट सेक्शन का centroid निकालना सीख रहे थे। तो आज हम इसके इस वीडियो में टी सेक्शन का centroid निकालना सीखेंगे, मगर इससे पहले हम एक थ्योरम की चर्चा कर लेते हैं जो आपके centroid निकालने की प्रक्रिया को और सरल और आसान बना सकता है, आपके स्टेप्स, आपके एफर्ट को कम कर सकता है। तो पहले हम उस थ्योरम को थोड़ा जान लेते हैं, उसके बाद हम इस प्रॉब्लम पे आते हैं। तो हमारे पास एक थ्योरम है जो कहता है कि centroid of an area lies on the axis of symmetry if it exist. तो आप देख सकते हैं centroid of an area lies on the axis of symmetry if it exist. यदि किसी सेक्शन में या यदि कोई सेक्शन सिमेट्रिकल होता है या तो फिर वो सिमेट्रिकल है, तो उस सिमेट्रिकल एक्सिस, जिस एक्सिस के अबाउट वो सिमेट्रिक है, तो मेरा centroid उसी एक्सिस पे एग्जिस्ट करेगा। चलिए कुछ एग्जांपल से इसको समझते हैं कि एक्चुअली इसका मतलब क्या है। तो सपोज एक सेक्शन मैं लेता हूं, this is a rectangular section, okay. एक सेक्शन है जिसका centroid आपको फाइंड आउट करना है। तो हम इस रेक्टेंगल को देखें तो यदि हम इसको बीचों बीच एक लाइन ड्रॉ करें तो आप इसको देख के क्या लग रहा है कि ये बिल्कुल इस मिरर की तरह काम कर रहा है। इसके इधर का जो शेप है, एग्जैक्ट शेप इसके इधर है इस एक्सिस के। तो ऐसे में क्या हो गया, ये मेरा जो रेक्टेंगल है इस एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, या यूं कहें ये एक्सिस जो है इसका सिमेट्रिक एक्सिस है। तो हम इस थ्योरम के इस्तेमाल से हम यह कह सकते हैं कि मेरा जी सेंटर ऑफ ग्रेविटी जहां कहीं भी होगा ये इसी लाइन पे कहीं होगा। ऐसे में हमें, हम ओरिजिन कुछ भी ले ले उसमें एक्स फाइंड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक्स का डिस्टेंस तो हमें कहीं से भी, यहाँ से भी लें तो भी यही, यहाँ से लें तो भी वही, क्योंकि एक्स का डिस्टेंस हमेशा एक फिक्स डिस्टेंस हो गया। आपको कैलकुलेट करने का जरूरत केवल वाई को है, ओके। और यदि हम इसी को देखें, इस तरफ से कोई लाइन ड्रॉ करें बीचों बीच, तो क्या इस एक्सिस के अबाउट भी हम देख रहे हैं कि ये एक सिमेट्रिक है, और हमें पता है कि यदि ये इस एक्सिस के अबाउट पूरा मेरा सेक्शन सिमेट्रिक है तो इस थ्योरम के हिसाब से ये इस लाइन पे होना चाहिए, और यही चीज हम यह भी कर रहे हैं कि ये पॉइंट जो है इस लाइन पे होना चाहिए। इसका मतलब केवल एक ही पॉइंट पॉसिबल है जहां पे हमें centroid मिल सकता है, और वो है ये कॉमन पॉइंट। तो आप देखिए बिना किसी कैलकुलेशन के हम आसानी से केवल इस थ्योरम की मदद से, use of axis of symmetry की मदद से आसानी से हम क्या कर सकते हैं, डिफरेंट सेक्शन का centroid फाइंड आउट कर सकते हैं।
तो ये ये हुई एक बात। सिमिलरली हम किसी सर्कल को भी उसके दो डायमीटर का जो पॉइंट होगा जहाँ से वो क्रॉस करेगा, दो डायमीटर आपस में जहाँ पे कट करेंगे वो उसका सेंट्रोइडल एक्सिस हो जाएगा, क्योंकि डायमीटर क्या होता है, किसी भी सर्कल को बिल्कुल बिल्कुल बीचों बीच से कट करता है, और वैसा मतलब कोई भी डायमीटर इसका एक सिमेट्रिकल एक्सिस हो गया, और अब दो सिमेट्रिकल एक्सिस के कट पॉइंट को Centroid बोल सकते हैं। एंड कुछ थोड़ा डिफरेंट सेक्शन लेते हैं, जैसे सपोज सपोज ये बिल्कुल बीचों बीच है, ओके, तो ये डायमेंशन इसका इसका डायमेंशन सेम है और ये बिल्कुल दोनों के बीच में है। तो ऐसे केस में हम यह कह सकते हैं कि मेरा जो ये एच है वो क्या है, इसके बीच से पास हो रहा है, तो इस एक्सिस के अबाउट एच इधर भी सिमिलर है और इधर भी एक समान है, तो इस एक्सिस को हम इसका सिमेट्रिक एक्सिस कह सकते हैं। और यदि ये सिमेट्रिक एक्सिस है तो मेरा जो Centroid होगा इसी पॉइंट पे कहीं होगा। एंड इसी एच को हम इस तरह से कट करें तो भी हम क्या देख रहे हैं, इस एक्सिस के अबाउट क्या है, एच सिमेट्रिकल है, ओके, यदि ये बीचों बीच है तो यदि दोनों दो एक्सिस हमें मिल गए जिस दोनों के अबाउट ये सिमेट्रिक है, तो इन दोनों का कट पॉइंट इसके Centroid को बतलाएगा। तो हम देख सकते हैं यदि कोई सेक्शन किसी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक होता है, कोई सिमेट्रिकल एक्सिस के अबाउट, तो ऐसे में हमें Centroid निकालने में काफ़ी सहूलियत होती है और हम आसानी से उसका Centroid फाइंड आउट कर लेते हैं। तो चलिए अब हम अपने प्रॉब्लम पे आते हैं जो कि हमें टी सेक्शन का बनाना है। देखते हैं क्या इसमें हम कुछ use of axis of symmetry का इस्तेमाल कर पाते हैं। ओके, तो इस फिगर को आप ध्यान से देखिए, इसमें आप देखेंगे क्या कि ये जो हंड्रेड है ये इसके बिल्कुल बीचों बीच में कोई दूसरा सेक्शन लगा हुआ है, क्योंकि इस सेक्शन के इधर भी चालीस, इस सेक्शन के इधर भी चालीस। तो यदि हम इस सेक्शन को बिल्कुल बीचों बीच कट कर दें, सपोज हम एक बीचों बीच लाइन ले रहे हैं, बीचों बीच कोई लाइन से कट कर दें, तो ऐसे में क्या होगा, हम कह सकते हैं कि मेरा जो टी सेक्शन है इस रेड लाइन के सिमेट्रिकल, या ये कहें रे, रेड लाइन सिमेट्रिक एक्सिस है इस सेक्शन का।
नाउ और कोई, क्या हम इधर से कोई लाइन ड्रॉ करके इसको सिमेट्रिक कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यदि ये इधर की जगह यहाँ पर भी होता लाइक आई सेक्शन और इक्वल होता, तो ऐसे केस में हम बोल सकते थे, बट इन दिस केस हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट कहीं से भी सिमेट्रिक हो सकता है। तो केवल एक एक्सिस मिला जिसके अबाउट सिमेट्रिक है, तो कोई बात नहीं, हमें एटलीस्ट ये तो पता चल गया कि मेरा जो Centroid होगा ये इस रेड लाइन पे ही कहीं है। तो अब हमें केवल इस लाइन पर का वो पॉइंट फाइंड आउट करना है जहां पे जी होगा, ओके, और किसी दूसरे लाइन पे कहीं पे भी जी होने की कोई संभावना नहीं। इसका मतलब क्या है कि हमें एक्स फाइंड करने की जरूरत नहीं है, केवल चूंकि ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है तो हमें केवल वाई डैश फाइंड आउट करना है। यदि हम केवल यह कर लेते हैं तो हमें आसानी से इसका Centroid मिल जाएगा। तो इसके वाई डैश को कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमने कहा था कोई भी Centroid का प्रॉब्लम सबसे पहला काम आपका क्या है, ओरिजिन सेट करना और एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस डिसाइड करना। तो एक चीज और यहाँ इसको सॉल्व करते समय बता दें कि जहां आपको सिमेट्रिकल एक्सिस मिले तो एक एक्सिस आप हमेशा उसी को मान लीजिए। उस केस में आपको कुछ नहीं सोचना है कि लेफ्ट राइट पॉजिटिव निगेटिव ये सब कुछ नहीं देखना जो मैंने पिछले वीडियो में बताया है। यदि सिमेट्रिक हो किसी एक्सिस के अबाउट तो उस, चाहे हॉरिजॉन्टल हो या वर्टिकल, तो उस कंपोनेंट का एक्सिस उसी को मानिए। बचा दूसरा तो उसमें फिर जो हमने नियम बतलाया था कि यदि आपको हॉरिजॉन्टल एक्सिस लेना है तो बॉटम में, और यदि वर्टिकल एक्सिस लेना है तो लेफ्ट वार्ड, तो उस हिसाब से ले लीजिए। तो एक तो मेरा एक्सिस ये हो गया जो कि इसको हम वाई एक्सिस कह लेते हैं, एंड अब हमें लेना है एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस के लिए हमने कहा था आपको क्या कि हमेशा पूरे सेक्शन का बॉटम यदि सिमेट्रिक नहीं है तो फिर बॉटम, तो ये हो गया एक्स एक्सिस। और यदि ऐसा है तो मेरा ओरिजिन कहाँ पे होगा, यहाँ पे। नाउ हमने आपको कहा था कि हर सेक्शन का Centroid और उसका एरिया फाइंड आउट कर लीजिए, उसके बाद आप फार्मूला यूज कर लीजिए। तो सबसे पहले हम सेक्शन डिसाइड कर लेते हैं। Suppose this is section one and section two. तो सेक्शन वन का एक्स कंपोनेंट हमको निकालने की जरूरत नहीं, क्योंकि केवल वाई पे ही, वाई का ही पॉइंट हमको फाइंड आउट करना है, तो जरूरत यहाँ भी नहीं है, वो काम मेरा बच गया एक्स डैश निकालने का, एक्स डैश नहीं एक्स वन निकालने की जरूरत नहीं है, आप निकाल सकते हैं, आ भी जाएगा, लेकिन उसकी कोई जरूरत नहीं, क्योंकि हमें पता है कि ये जो एक्स होगा वो इसी में से कहीं आने वाला है। ओके, तो इसकी जरूरत नहीं है। तो हम केवल क्या करेंगे, वाई वन निकालेंगे। वाई वन क्या होगा मेरा, टोटल बीस का हाफ। एंड ये जो है हम इसको मेजर कहाँ से करेंगे, ओरिजिन से। तो ओरिजिन से स्टार्ट किए हम यहाँ तक चलना तो सौ चल लिए, और सौ के बाद दस और, दैट मीन्स हंड्रेड प्लस बीस अपॉन टू एक सौ दस एम एम। एरिया इसका क्या हो जाएगा, बीस इंटू हंड्रेड। नाउ अब हम आ जाते हैं सेकंड सेक्शन पे। सेकंड सेक्शन का centroid कहाँ पे होगा, इस पूरे का सेंटर में कहीं, तो ये टोटल सौ है तो इसके बीच में कहीं पचास, अगर ओरिजिन से उसको मेजर भी करें तो वो भी पचास ही आएगा, सौ अपॉइंट टू कह लेते हैं, पचास एम एम। इसका एरिया हंड्रेड इंटू ट्वेंटी, ये भी सेम बराबर दो हज़ार M M square, sorry. Okay, अब हम इस पर डायरेक्ट फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं। A one Y one plus A two Y two. देखिए हमें इसमें एक्स निकालने की जरूरत है नहीं, सिमेट्री के आधार पे हमने ये बोला, तो एक्स की जरूरत इसमें तो कहीं पड़ी नहीं, पड़ा था एक्स का जरूरत तब पड़ता जब हमें एक्स कोऑर्डिनेट भी निकालना होता, इसीलिए हमने एक्स का पार्ट कैलकुलेट ही नहीं किया। ओके, तो मेरा पर्पस ये था कि उसका कैलकुलेट, उसको कैलकुलेट नहीं करने का। तो A one plus A two ये कितना आ गया मेरा, दो हज़ार एक सौ दस प्लस दो हज़ार पचास, दो हज़ार प्लस दो हज़ार। देखें हम दो हज़ार को कॉमन ले लेते हैं, एक सौ दस प्लस, चलिए एक सौ दस प्लस पचास और ये दो हज़ार प्लस दो हज़ार, दो गुना दो हज़ार, तो ये कितना आ गया आपका अस्सी एम एम। दैट मीन्स क्या कि मेरे ओरिजिन से अस्सी डिस्टेंस पे ये सौ है, तो सपोज कुछ ये आया, this is the actual G, जिसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, एक्स कंपोनेंट ओरिजिन से जीरो, वाई कंपोनेंट अस्सी। तो ये है हमारा प्रोसेस। यदि हमारा एक्सिस सिमेट्री हो तो जरूर एक बार कोई भी सेक्शन आपको मिले उसमें एक बार चेक कीजिए क्या ये किसी भी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक हो रहा है। यदि हो तो आपका काम आसान हो जाएगा और सिमेट्रिकल एक्सिस वाले प्रॉब्लम को आप इजीली नॉर्मल की तुलना में माने कम एफर्ट में इसको सॉल्व कर पाइएगा। तो बस ये कुछ मेथड से। इसके अलावा आप आई सेक्शन या डिफरेंट सेक्शन कोई भी मिले सब में यही करना है, आप उसको सेक्शन में ब्रेक कीजिए और ब्रेक करने के बाद सबका एक्स कंपोनेंट, सबके सब सेक्शन के centroid का X component, Y X coordinate, Y coordinate and area निकाल लीजिए और उसके बाद डायरेक्टली फार्मूला अप्लाई कर दीजिए। यदि एक्सिस सिमेट्रिकल है किसी एक्सिस के अबाउट मेरा सेक्शन, तो उस केस में क्या करेंगे, जिसके अबाउट है, जिस एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है centroid केवल वहीं पे होगा, तो उसके हिसाब से ही आप केवल क्या कीजिएगा, जिसका जरूरत है वो कोऑर्डिनेट फाइंड आउट कीजिएगा। Okay, thank you.